Indian subcontinent from 2500 to 500 before common era Here given the time of the Indian subcontinent That is the before common era times Means from today It is before 2500 years to 500 years याने कि ये कोंसा समय है? भारत का before common era का बट आज से धाई हदर साल से 500 साल तक का याने कि हो गया, गुजर चुका इतना समय का information यहाँ पर है Means 2500 to 1500 before common era हरपन civilization Okay, means Indus civilization Flourished in the Indian subcontinent ये समय किसका था? तो हरपन civilization का याने कि Indus civilization का After that from the 1500 to 500 before common era याने कि 1500 से 500 साल तक का जो समय था वो भारत में Vedas and Vedic society came into existence Neolithic and Chalcolithic cultures in various parts of the country Then Megalithic burials largely in the Peninsular ये जो समय है जो कि आज से 1500 साल से 500 साल तक चला था उस समय में क्या क्या हुआ? वो समय जो था? वो वेदिक एज से जाना जाता था साथ में ही वो चालकोलिथिक एज भी माना गया नियोलिथिक का वो लास्ट का टर्म था वो समय था और इस पिरियड में Megalithic समय के बहुत से बुरियल्स ग्रेव्स भी पेनिंसुला एरिया में याने के डेकन प्लेटियों से लेकर साथर्न मोस्ट पॉइंट तक बहुत से ग्रेव्स और बुरियल्स उस समय पाए गए तो यह वो समय था देन थाउजन्ट बिफोर कॉमन एरा थाउजन्ट बिफोर कॉमन एरा मेंस लैटर वेदिक सोसाइटी यह जो है वो लैटर वेदिक पिरियड है आज से एक हजार साल पहले का वो है लैटर वेदिक एज और उस समय की सोसाइटी अब हम वेदिक एज की तरफ चलेंगी कि क्या है वेदिक एज वेदिक एज कब स्टार्ट हुआ जब आरियन भारत में आ गए जैसे ही हुआ है इंड़ सिविलाइजेशन हरपन सिविलाइजेशन डिकलाइन हो गया फिनिश हो गया वो यहां आकर बस गए उन्होंने अपना खुद का कल्चर चालो कर दिया और सिविलाइजेशन उन्होंने बहुत प्रॉस्परस बना दिया धीरे धीरे वो भारत के नौर्थ वेस्ट डाइरेक्शन से पूरे भारत में फैल गए और उनके आने के बाद ही वेदों ने भी जन लिया इन इंडियन हिस्ट्री अपरियर बेट्वें फिप्टी 1500 तो 500 बिफोर कामन एरा इस ओफन रेफर्ड तो अस दे वेदिक एज अब भारत के जो हिस्ट्री है इंडियन हिस्ट्री जो है उसका समय जो है 1500 से 500 बिफोर कामन एरा का और उस समय यह जो पिरियड है आज भी हम यह जो पिरियड है वो वेदिक एज से जाने जाना जाता है उसे वेदिक एज हम मानते हैं क्यों कहते हैं क्योंकि इसी समय में वेदिक लिटरेजर फ्लोरिश हो गया वेदिक लिटरेचर एमर्जड हो गया और आज भी वो वेदिक लिटरेचर है और उसी से हमें इस वेदिक एज का इंफर्मेशन मिलता है the Vedic age can be divided into early Vedic age that is started in the 1500 to 1000 year before common era and the latter Vedic age that start in the 1000 to 500 before common era the Vedic literature includes the four Vedas, the Puranas, the Brahmins, the Aranyakas, the Upanishadas and the Epics, Ramayana and Mahabharata अब देखो Vedic age जो है वो दो भागों में divide हुआ है एक है early Vedic age और दूसरा है latter Vedic age early Vedic age जो है वो आज से 1500 साल पहले start हो गया और आज से 1000 साल पहले वो over भी हो गया यानि 500 साल तक early Vedic age था उसके बाद latter Vedic age start हुआ और ये latter Vedic age जो है आज से 1000 साल पहले, 1000 साल पहले शुरू हुआ और आज से 500 साल पहले वो over भी हो गया यानि 500 साल तक latter Vedic age भी चला रहा था और इसी तरह से early Vedic age भी उतना ही चला था तो early Vedic age में बहुत सा Vedic literature flourish हो गया इन दोनों भी age में और लोर